हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel technical update में। आज की जो वैकेंसी है Mazagon Dock Ship Builders Limited की तरफ से निकल के आ रही है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑथोराइज कंपनी रहने वाला है। ये जो कंपनी है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडरटेकिंग में है। इसमें जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर के रिगार्ड में वैकेंसी है, जिसमें सैलरी आपको काफ़ी अच्छा खासा प्रोवाइड किया जाएगा। बिल्कुल ही लेटेस्ट में ये वैकेंसी रखा गया। इसमें डिप्लोमा, बी, बी टेक सभी कुछ अप्लाई कर सकता है, फ्रेशर बिल्कुल ही अप्लाई कर सकता है। टोटल जो इसमें वैकेंसी रखा गया 200 प्लस रखा गया है। इसमें किसी भी प्रकार का एप्लीकेशन फ़ी आपको पे नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए हम इसके डिटेल से ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट पर विजिट करते हैं। ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट रखा गया है, जो कि बिल्कुल ही लेटेस्ट में जारी किया गया है। यहाँ पर ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के रिगार्ड में वैकेंसी है, जिसमें डिप्लोमा, बी, बी टेक सभी कुछ अप्लाई करेगा। इसमें डिटेल से वैकेंसी का ब्यौरा मेंशन कर दिया गया। काफी अच्छा खासा ये कंपनी रहने वाला है। यदि आप इस ऑर्गेनाइजेशन से अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं तो फर्दर इसमें कोई सा भी वैकेंसी परमानेंट आएगा तो उसमें आपको काफ़ी अच्छा खासा रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें टोटल वैकेंसी का ब्यौरा मेंशन कर दिया गया, जिसमें सिविल वालों के लिए बात करूं तो ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए 10 वैकेंसी, इसी प्रकार से डिप्लोमा वालों के लिए 5 वैकेंसी, कंप्यूटर साइंस में 5 और 5 वैकेंसी रखा गया। इलेक्ट्रिकल वालों के लिए ग्रेजुएट में देख सकते हैं 25 और डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप के लिए 10 वैकेंसी। इसी प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन वाले देख सकते हैं, मैकेनिकल के लिए वैकेंसी है, शिप बिल्डिंग में वैकेंसी है, bachelor of commerce, bachelor of computer application, bachelor of business administration, bachelor of social work, bachelor of event management. Total जो वैकेंसी रखा गया है ग्रेजुएट वालों के लिए 170 रखा गया और डिप्लोमा वालों के लिए 30 रखा गया। इसमें सभी कुछ डिटेल से बाइफरकेट कर दिया गया है। एज लिमिट इसमें 18 से लेकर 27 साल रखा गया, जिसमें एज रिलैक्सेशन आपको as per rules government of India के अनुसार प्रोवाइड किया जाएगा। ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए बात करूं तो उनको 9000 पर मंथ स्टाइपेंड पे किया जाएगा और डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप के लिए 8000 पर मंथ आपको स्टाइपेंड पे किया जाएगा। यहाँ पर डिटेल से कैटेगरी वाइज वैकेंसी को बाइफरकेट कर दिया गया है। ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए ओनली बी बी टेक मांगा गया और डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप में ओनली डिप्लोमा है, तो फर्दर इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप कहीं से अप्रेंटिसशिप कर चुके हैं पहले से तो इसमें आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि लाइफ टाइम में एक बार ही अप्रेंटिसशिप किया जा सकता है। अप्रेंटिसशिप का ड्यूरेशन आपका एक साल रहने वाला है। एप्लीकेशन प्रोसीड्योर की बात करें तो वो भी यहाँ पर डिटेल से मेंशन कर दिया गया। इसका डायरेक्ट अप्लाई लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां पर विजिट करके अप्लाई करिए या इसके कैरियर सेक्शन में आप विजिट करके भी अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसीड्योर की बात करें तो यहाँ पर उसका भी ब्यौरा डिटेल से मेंशन कर दिया गया है। Based on application received from MDL apprenticeship portal, candidates will be called for document verification and interview at MDL as per marks obtained in the qualifying examination. The candidates will be required to furnish documents regarding proof of date of birth, qualification and category etc. आपके परसेंटेज मार्क्स के अनुसार आपको इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, जिसमें इंटरव्यू और डीवी लिया जाएगा और उसी के हिसाब से आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो जो भी एलिजिबल और इंटरेस्टेड कैंडिडेट होते हैं जरूर से जरूर अप्लाई करिए। इंपॉर्टेंस डेट मेंशन कर दिया गया। इसका एप्लीकेशन 22 दिसंबर से रहने वाला है और जिसका एप्लीकेशन का लास्ट डेट 11 जनवरी 2024 रखा गया। भी मेंशन कर दिया गया कितना एप्लीकेशन रिसिप्ट किया गया उसको ये 16 जनवरी 2024 को पब्लिश करेंगे। और इसके साथ ही इंटरव्यू का डेट भी डिटेल से यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं कई सारे एलाइड ब्रांचेज को मेंशन कर दिया गया है। यदि आपके पास इन सारे ब्रांचेज में डिप्लोमा डिग्री है फिर भी इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ऑलमोस्ट सभी ब्रांचेज को एलिजिबल कर दिया गया है, तो आप अपने हिसाब से डिटेल से नोटिफिकेशन को रीड करके अप्लाई करिए। यदि आपको किसी प्रकार का क्वारी होता है तो फर्दर आप कमेंट में डाल दें, आपको जरूर से जरूर इसका रिजोल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा।